प्रिवियस लेक्ट्चर वीडियो के अगर हम बात करें तो हमने ग्रूप 16 यह जनरल ही हम बात कर सकते हैं कि modern periodic table को थोड़ा समझने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं आपको एक ग्रूप करवा रहा हो ताकि आपको यह पता तिल जाए कि किस तरीके से हम हमें ग्रूप को पढ़ना होता है 11 क्लास 12 क्लास दोनों के लिए इंपोर्टेंट वीडियो हैं कि हमें ग्रूप की स्टडी कैसे करनी होती है तो हमने प्रिवेस वीडियो में अगर हम बात करें तो अपने ऑक्साइड के ऊपर वर्ग किया था ऑक्सिजन को बनाया कैसे जाता है ऑक अब शीजन किसीन से रियक्त करेंगा कि तो मैटल ओक्साइड बन जाएगा और मैटल ओक्साइड का लिए और अपने भी योग है और योगा इसके साथ आग्र मैं बात करूंप्रत्व चहना करता है तो नों मैटल खका डिए नाटल की में बताओं यह जो है रियक्ट करता है बनेगा तो अगर इंको करवाया जाए तो तो क्या बनेगा अब बात करें तो हो तो प्लस बनेका अभी घो o बनाता है आई लुहीं है30 आडिक में बात करें तो भी आपको बात करें तो फिक्स सme करेंगे तो इस तरीके से और नॉन अग्ट करेंगा तो यह है कि जब हम किसी भी नोन मेटल से घुण करेंगे तो यहां पर दो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है उनकी तरफ थोड़ा सा जान दे सल्फर डाय उक्साइड से जब हम उक्सिजन को रियक्ट कराते हैं तो यह जो है वह बहुत आसान नहीं होती है और सल्फर डाय उक्साइड उतनी यह कर नहीं बाते तो हम करने के लिए वैनेडियम पेंटाउक्साइड को तो अब देखें मैंने कहा कि एक्षन बहुत आसान नहीं होती तो बात यह आती कि करानी ही क्यों है इसकी प्रिजेंट में हो जाती है ठीक है लेकिन क्यों करानी है अगर मैं इस रेक्शन की बात करूं तो सल्फर ट्राय उक्साइड वह मेजर कंपाउंड है जिससे हम स्टो श्री होते है इससे रिएक्टिव जो है वह आपका होते हैं टो कहने का मतलब कि कि यह मतलब ने कि वह बहुत रिख्क यह मतलब है कि इन्ड़स्टी द्रीज में सबसे जादा यूज होने वाला केमिकल तो गाता है ला, इसका मतलब कोई भी ईंडस्री विधाउट अस वर्क नहीं करती कोई भी chemical प्रोड़क्ट जवाब बनाते हैं कोई भी प्रोड़क्ट household भी जो बनते हैं सभी के अंदर Sulfuric acid even textile industry जो कपड़े हम बनाते हैं जितने भी household हम यूज कर रहे हैं कपड़े plastic rubber सब के अंदर S204 का use होता है तो that's why this is known as king of the chemical अगर यह king of the chemical है तो उसे बनाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है SO3 की इसका मतलब SO3 यह जो reaction है यह हर एक nation में बहुत widely कराई जाती है यह reaction हम बहुत जादा important that's why इसको हम अलग से बढ़ रहे है कि Sulfur dioxide को oxygen से react कराते हैं V2O5 की present में SO3 बनता है ध्यान रखना है यह reaction क्यों important है क्योंकि SO3 मेजर compound है जिससे आप H2SO4 बनाते है तो इससे बहुत जादा important हो जाती है और इसी तरह की कि एक और reaction है जो आपको ध्यान रखनी है कि क्या होता है जब है है एक सील और O2 की reaction आपको कराते हैं है स्यल आपको बता है इस हईड्रोख्लोरीक एसड अगें यह reaction आसान नहीं होदी क्यों प्रॉड़ाइड की आपको क्या मिला सील टू अगर कोई एक्षिन लेनी है तो आप इस रिएक्षिन का यूज कर सकते हैं अगर आपके पास ब्लीचिंग पाउडर नहीं है आपके पास ब्लीचिंग एजन नहीं है कोई तो आप सीधा सीधा यह हो गई आपकी प्रोबटी अब बात कर लेते हैं किसके बात करो तो तीन मेजर यूजर आपको सिर्फ ध्यान रखना है सबसे पहला एसी ट्रैलीन वैल्डिंग में कि वैल्डिंग आपको अच्छे से बताए क्या होती है कि अगर हमें किसी भी दो मैटल्स को आपस में जॉइन करना है तो हमें बहुत लाज अमाउंट के एनर्जी वहां पर बनानी होगी ताकि वह मैल्ट होकर जब दुबारे से सोलिट फो में आए दुबारे से इसके साथ निकलती है लार्ज अमांट ऑफ इनर्जी और वह इनर्जी इनफ होती है कि वह मैटल्स को क्या कर सकती है मोल्टन फोम में ला सकती है मैट कर सकती है तो इसलिए हम ऐसे टिलीन में इंदर इसका यूज करते हैं अगर मैं दूसरे यूज की बात करूं तो दूसरा यूज आप बहुत फैमिलियर है कि ओटू को आप ओटू गैस ऐसा ब्रीधिंग गैस आप उसे सिलिंडर में सब्सक्राइब